लोकसभा चुनाव 2024 के लिए जल्द ही तारीखों का ऐलान हो जाएगा। वहीं इस चुनाव में सभी की नजर उत्तर प्रदेश की 80 सीटों पर है और सत्ताधारी पार्टी bjp ने इस चुनाव के लिए अपनी पहली लिस्ट में इक्यावन उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया। इसके साथ ही माना जा रहा है कि bjp की दूसरी लिस्ट में कई मौजूदा सांसदों के नाम कट सकते हैं, जिसमें मेरठ लोकसभा सीट भी शामिल है। सूत्रों के मुताबिक अनुसार bjp मेरठ से राजेंद्र अग्रवाल का नाम काटकर किसी सेलिब्रिटी को इस सीट से चुनाव लड़ा सकती है, जिसमें रामायण के राम अरुण गोविल का नाम सामने आ रहा है। मेरठ में bjp नए चेहरे को मौका दे सकती है और इसका जल्द ही औपचारिक ऐलान किया जा सकता है। सूत्रों की माने तो bjp अग्रवाल समाज के ही प्रत्याशी पर दांव लगाएगी, जिसके लिए वह रामायण में राम का किरदार निभाकर लोगों के दिलों में जगह बनाने वाले अरुण गोविल को टिकट दे सकती है। माना जा रहा है कि bjp की दूसरी लिस्ट में अरुण गोविल का नाम आ सकता है। हालांकि मेरठ सीट पर कई दावेदारों के नाम सामने आ रही हैं, लेकिन अब पार्टी को तय करना है कि वे किस उम्मीदवार पर दांव लगाएगी। बता दें कि मेरठ से bjp सांसद राजेंद्र अग्रवाल पिछले तीन बार से चुनाव जीतते हुए आए हैं। हालांकि इस बार उनका टिकट कटना तय माना जा रहा है, लेकिन bjp की दूसरी लिस्ट में साफ हो जाएगा कि मेरठ सीट से कौन उम्मीदवार होगा। साल 2019 के चुनाव में राजेंद्र अग्रवाल ने बसपा उम्मीदवार हाजी याकूब कुरैशी को हराया था और ये सीट का समीकरण बहुत ही दिलचस्प था। लेकिन फिलहाल देखा जाए तो अब तक इक्यावन प्रत्याशियों का जो नाम ऐलान किया गया उसमें कई चेहरे को रिपीट किया गया और जिन सीटों पर बदलाव होना है उन सीटों के बदलाव के लिए भाजपा ने अपने कैंडिडेट की लिस्ट रोक रखी है, ऐसा कहा जा रहा है। अगर अरुण गोविल इस सीट से चुनाव लड़ते हैं तो क्या समीकरण रहेगा, क्या उनको उतना प्यार और आशीर्वाद मिलेगा जितना पहले कैंडिडेट को मिला करता था, इस पर भी चिंतन मंथन हो रहा है। और क्या इस पर अरुण गोविल की रजामंदी है, क्या वह चुनाव लड़ना चाहते हैं या नहीं, इस पर भी कई सवाल खड़े होंगे, क्योंकि हाल ही में पवन सिंह के एक कदम ने पूरी सियासत को हिलाकर रख दिया। क्योंकि पहले bjp बहुत सोच समझकर कहती है कि हम टिकट बांटते हैं, लेकिन जब पवन सिंह को टिकट दिया गया तो कुछ घंटे ही बीते थे और पवन सिंह ने टिकट वापस लौटा दिया। ठीक वही स्थिति बाकी सेलिब्रिटी का ना हो, इस बात को ध्यान में रखकर bjp अपने कैंडिडेट पर दाव लगाएगी। बने रहे चैनल के साथ, बहुत बहुत धन्यवाद।